नमस्कार किसान भाइयों, यदि आपने इस साल मक्का की फसल लगा रखी है और आपकी मक्का की फसल लगभग 15 से 35 दिन के आसपास की हो चुकी है और आप उसमें पहली या दूसरी स्प्रे लगाना चाहते हैं और स्प्रे लगाने के बाद में मक्का की जो ग्रोथ है उसे बढ़ाना चाहते हैं, पौधों को मोटा करना चाहते हैं और फसल में जो कीट लगे हुए हैं या इल्ली लगी हुई है या सुंडी लगी हुई है उसकी रोकथाम करना चाहते हैं और फसल का पीलापन भी हटाना चाहते हैं, तो आपने एकदम सही वीडियो पर क्लिक किया है, आप एकदम सही वीडियो देख रहे हैं। किसान भाइयों, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको जानकारी देंगे कि आप मक्का की फसल में 15 से 35 दिन की अवस्था में कौन सी स्प्रे लगा सकते हैं और किस दवाई की लगा सकते हैं और जो दवाइयाँ लेनी है वो कितनी मात्रा में लेनी है, कितने पानी का इस्तेमाल करना है और स्प्रे किस समय करनी है और इस स्प्रे को करने के बाद हमारी फसल में क्या-क्या परिवर्तन देखने को मिलेंगे। पूरी बात करेंगे, पूरी चर्चा करेंगे, तो आप वीडियो को पूरा देखें, अंत तक देखें ताकि आपको सही जानकारी प्राप्त हो सके। और जो किसान भाई चैनल पर पहली बार आए या वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, उनसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास वाली घंटी भी दबा दें ताकि हमारे आने वाले खेती संबंधित सभी प्रकार के वीडियो आपको सबसे पहले मिलते रहें। किसान भाइयों, जिस समय हम फसल को लगा देते हैं और हमारी मक्का की फसल लगभग 10-12 या 15-20 दिन के आसपास की हो जाती है और इस अवस्था में हम अपनी मक्का की फसल में पहला स्प्रे कर देते हैं, तो हमारी मक्का की फसल बहुत ही शानदार होकर चलती है, बहुत ही शानदार उत्पादन देती है और बीमारी भी नहीं आती है और फसल के अंदर पीलापन कभी नहीं आता है। क्योंकि किसान भाइयों, ये जो अवस्था होती है पौधों की ग्रोथ की अवस्था होती है और यदि हम इस समय अपनी फसल में न्यूट्रिएंट अच्छे लगा देते हैं, अच्छे कीटनाशक का इस्तेमाल कर लेते हैं तो बीमारियां भी नहीं आती और पौधों को भरपूर मात्रा में पोषक तत्व मिल जाते हैं। तो इस अवस्था का किसान भैया आप विशेष ध्यान रखें और आपको जो अपनी मक्का की फसल में स्प्रे करना है, कुछ ऐसी दवाइयाँ लगानी है जिससे ग्रोथ भी बढ़े और फसल के अंदर जो कीड़े हैं, जो सुंडी है या इल्ली लगी हुई है उसका भी कंट्रोल हो जाए और फसल के अंदर पीलापन भी ना लगे। इसी प्रकार की दवाई आपको मार्केट से लेकर आनी है किसान भाइयों। तो इस वीडियो के माध्यम से किसान भाइयों, मैं आपको जो 15 लीटर वाला पंप आता है, यानी जिसको हम बैटरी वाला पंप बोलते हैं, उसके हिसाब से बताऊंगा। यानी एक पंप की डोज बताऊंगा मैं आपको। यदि आपकी जो फसल है वो ज़्यादा है, आपको ज़्यादा पानी लगाना है या ज़्यादा पंप लगाने हैं तो आप बढ़ा सकते हैं। यदि आपकी फसल कम है तो आप कम कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से दवाई को घटा बढ़ा सकते हैं। उसी के हिसाब से किसान भाई मैं आपको दवाइयों के बारे में जानकारी दूंगा। तो किसान भाई, आपको जो मार्केट से दवाइयाँ लेकर आनी है, जो खाद और फर्टिलाइजर लेकर आनी है, तो आपको एक तो लेकर आना है NPK-19 19 19, जिसके अंदर नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास तीन तत्व होते हैं और ये तीनों तत्व मक्का की फसल के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं किसान भाइयों। इसकी यदि हम डोज की बात करें तो आपको 100 ग्राम प्रति पंप के हिसाब से लेना है किसान भाइयों। यानी जो 15 लीटर वाला पंप आता है इसके लिए आपको 100 ग्राम लेना है। दूसरा किसान भाइयों, इसमें आपको ऐड करना है एक कीटनाशक।
कीटनाशक किसान भाइयों आप रॉकेट ले सकते हैं। रॉकेट के अंदर यदि हम टेक्निकल की बात करें तो प्रोफेनोफॉस चालीस परसेंट प्लस साइफरमेथ्रिन चार परसेंट आता है किसान भाइयों। इसकी यदि हम डोज की बात करें तो आपको लगभग 30 से 40 एम एल प्रति पंप के हिसाब से आपको लेना है किसान भाइयों। यदि किसान भाई आपको ये कीटनाशक नहीं मिलता है तो आप इसके स्थान पर दूसरा कीटनाशक ले सकते हैं। दूसरे कीटनाशक में सर आपको लेना है इमामेक्टिन बेंजोएट पाँच परसेंट वाली। इसकी यदि हम डोज की बात करें तो आपको पंद्रह ग्राम प्रति पंप के हिसाब से लेनी किसान भाइयों। और तीसरा इसमें किसान भाई आपको लेना है शैम्पू। जो हम बालों को धोते हैं अपने, जो शैम्पू आता है एक रुपये वाला पाउच जो आता है, ये आपको एक टंकी के लिए एक पाउच लेना है। इससे फ़ायदा ये होता है किसान भाइयों, जो हम दवाई इसका स्प्रे करते हैं अपनी फसल पर, तो ये दवा को अच्छे से चिपका देता है, जिससे जो हमने दवाई लगाई है वो ज़्यादा समय तक हमारे पौधों पर काम करती रहती है, अर्थात चिपका देता है और जब शाम को ओस पड़ती है तो आसानी से नहीं धुलती है। इसलिए जो दवाई का टारगेट है वो बढ़ जाता है, ये समय बढ़ जाता है। अब इनका जो आपको घोल तैयार करना है, तीनों का घोल आपको अलग अलग तैयार करना है, यानी एक जगह मिक्स नहीं करने हैं। सभी को आपको एक एक लीटर पानी में घोलना है और एक एक लीटर पानी में घोलने के बाद में अपने पंप को आधा भर देना है और भरने के बाद में पंप में दवा डाल देनी है और पंप को पूरी तरीके से भर देना है। और भरने के बाद किसान भाइयों आप अपनी मक्का की फसल में स्प्रे लगा सकते हैं। किसान भाइयों यदि आप गर्मी के मौसम में स्प्रे कर रहे हैं तो आपको जो स्प्रे करना है या तो सुबह के समय करना है दस बजे से पहले पहले, या फिर शाम को चार बजे के बाद करना है। दोपहर में कभी स्प्रे नहीं करना है, क्योंकि यदि आप दोपहर में स्प्रे करेंगे तो जो आपकी मक्का की फसल में इल्ली थी या सुंडी थी वो ज़मीन के अंदर चली जाती है या पौधे के अंदर चली जाती है, जहाँ तक हमारी दवाई नहीं पहुँच पाती, जिससे इल्ली का कंट्रोल नहीं हो पाता है। इसलिए आप हमेशा ध्यान रखें, जब भी आप स्प्रे करें या तो सुबह के समय में करें या फिर शाम के समय में करें किसान भाइयों। और इस दवा को किसान भाइयों आप पहली और दूसरी दोनों ही स्प्रे में लगा सकते हैं किसान भाइयों। अर्थात यदि आपको दूसरी स्प्रे लगानी है तो आप दूसरी स्प्रे में भी लगा सकते हैं किसान भाइयों। यदि किसान भाई आप इस प्रकार से इन दवाइयों को मार्केट से लाते हैं और अपनी मक्का की फसल पर स्प्रे करते हैं तो आपकी मक्का की फसल में ना तो कोई बीमारी आएगी, पौधे स्वस्थ रहेंगे, ग्रोथ ज़्यादा होगी और आपको अपनी मक्का की फसल से बहुत ही शानदार उत्पादन मिल सकता है किसान भाइयों। यदि किसान भाइयों आपको किसी अन्य फसल के बारे में कोई जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं या व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर मैं मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ से आप ले सकते हैं और अपनी फसल का फोटो डालकर किसी भी प्रकार की जानकारी ले सकते हैं किसान भाइयों। यदि किसान भाइयों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video.